हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं आप सब ठीक होंगे। मैं मनीष स्वागत करता हूं एक बार फिर से आपका अपने यूट्यूब चैनल exam zest में। आज 12 तारीख है और आज आपका एसएससी सीजीएल का जो स्कोर कार्ड है टीयर फर्स्ट का, वो आउट होने वाला है। 12 बजे के बाद कभी भी आपका जो है लिंक एक्टिव हो जाएगा। अभी लिंक एक्टिव नहीं हुआ है, लेकिन कुछ ही देर बाद आपका लिंक एक्टिव हो सकता है। सबसे मेन चीज़ क्या है इस वीडियो के अंदर, आपके मेंस के अंदर जो आप मेंस के मॉक टेस्ट लगा रहे हैं, टीयर टू के जो आप मॉक टेस्ट लगा रहे हैं, उसमें आपका स्कोर जो है क्या बन रहा है और मेंस की तैयारी आप किस तरीके से कर रहे हैं, इस वीडियो में हम इन चीज़ जो पर जो है बात करने वाले हैं। ये आपका लास्ट अटैम्प्ट हो या पहला अटैम्प्ट हो, उसको इस तरीके से ही दीजिए, जान लगा दीजिए वरना जाने दीजिए, क्योंकि सिलेबस जो है छोटा सा है, लेकिन जो इसके अंदर सवाल आते हैं काफ़ी डिफ़िकल्ट सवाल आते हैं, टिपिकल सवाल आते हैं, इजी सवाल भी आते हैं। तो आपको उसी तरीके से मॉडरेट टू हाई कैसे जंप करना और कैसे टीयर टू में आपको हाई स्कोर करना है, इस वीडियो में हम इस चीज़ पर बात करने वाले हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले जो लोग चैनल पर न्यू विजिट कर रहे हैं, सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा दीजिएगा गवर्नमेंट जॉब की पल पल अपडेट के लिए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। इसके अंदर आप देख सकते हैं कि टीयर फर्स्ट में आपके मार्क्स जो भी आए, मैं इस वीडियो में बात करने वाला हूँ टीयर टू के बारे में। देखिए, टीयर टू में जो मैथ का सेक्शन है उसके अंदर आपके सौ क्वेश्चन आएंगे और जो इंग्लिश का सेक्शन है उसके अंदर आपके टू हंड्रेड क्वेश्चन आएंगे। तो इंग्लिश के जो क्वेश्चन है उसके अंदर आप वन फोर्टी ईजिली ला सकते हैं, क्योंकि इसके अंदर मैं आपको सबसे पहले इंग्लिश का बता देता हूँ। इंग्लिश के अंदर आपके एक्टिव और पैसिव प्लस डायरेक्ट इनडायरेक्ट से ही आपके 40 से 45 सवाल होते हैं। और अगर मैं बात करता हूँ आपके कॉम्प्रिहेंशन से, तो आपके कॉम्प्रिहेंशन से 25 से 30 सवाल होते हैं। अगर आपको ज़्यादा वोकैब ज़्यादा वोकैब नहीं आती इस एग्ज़ाम के लिए तो भी चल जाएगा, क्योंकि वोकैब के मुश्किल से मुश्किल आठ से दस सवाल आते हैं, बाकी कुछ नहीं। फिल इन द ब्लैंक्स की अगर मैं बात करता हूँ, यानी कि क्लोज टेस्ट की अगर मैं बात करता हूँ, तो वो भी आपका लगभग 20 से 25 सवाल उससे भी पूछे जाते हैं। यानी कि ओवरऑल जो आप इस एग्ज़ाम के अंदर देखते हैं इंग्लिश के अंदर, अगर आपका रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन अगर अच्छा है तो आप इसके अंदर अच्छा स्कोर कर पाएंगे। अगर आपका रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन अच्छा नहीं है तो इसके अंदर आप स्कोर नहीं कर पाएंगे। इंग्लिश सेक्शन के अंदर, इंग्लिश सेक्शन के अंदर आप स्कोर नहीं कर पाएंगे, वरना आप वन फोर्टी ईजीली स्कोर कर सकते हैं। भले ही आपको ग्रामर की नॉलेज इतनी ज़्यादा ना हो, पर फिर भी आप इसमें अच्छा स्कोर कर सकते हैं। ये आप इंग्लिश सेक्शन का हो गया। मैथ सेक्शन की अगर मैं बात करता हूँ तो मैथ सेक्शन में अगर मान लीजिए आपका एडवांस मैथ जो है ज़्यादा अच्छा नहीं है, लेकिन जो आपका एडवांस मैथ से अलग पोर्शन है वो काफ़ी अच्छा है, तो भी आप इसके अंदर sixty plus, sixty five plus question आराम से बना सकते हैं दो आवर के अंदर। क्योंकि एडवांस मैथ का जो पोर्शन है वो अगर आप बीस सवाल भी मानते हैं तो भी आप अस्सी सवाल में से पैंसठ सवाल आराम से कर जाएंगे। लेकिन जो मैथ्स का लेवल होता है, एग्ज़ाम जो पैटर्न बनता है, उसके अंदर मॉडरेट, टफ, इजी सभी प्रकार के सवाल रहते हैं। मॉडरेट सवाल आपके अगर पचास परसेंट हैं, इजी सवाल आपके तीस परसेंट हैं, तो टफ सवाल आपके बीस परसेंट होंगे। तो उन टफ बीस परसेंट सवालों को आपको छोड़ना है पहले हाफ में, और सेकंड हाफ में आपको उनको करना है टाइम बचाने के बाद। सबसे पहले आपको इजी और मॉडरेट के जो आपके पचास परसेंट सवाल हैं उनको फास्ट सॉल्व करना है, क्योंकि इसके अंदर जो पेपर अब आने लग गया वो काफ़ी ज़्यादा कैलकुलेटिव पेपर आने लग गया है। तो आपकी कैलकुलेशन भी बहुत अच्छ-, अच्छी होनी चाहिए। अगर आपकी कैलकुलेशन अच्छी नहीं है, आप कैलकुलेशन में थोड़े से वीक हैं, या इतनी अच्छी कैलकुलेशन नहीं है, आपको स्क्वायर याद नहीं है, क्यूब याद नहीं है, स्क्वायर याद नहीं है, क्यूब याद नहीं है, आपको परसेंटेज याद नहीं है किसका क्या होता है, तो आप कहीं ना कहीं थोड़ा सा पीछे हट जाएंगे और आप इन पैंसठ सवाल तक नहीं पहुंच पाएंगे, आप सिर्फ और सिर्फ पचास पर ही रह जाएंगे, जो कि एक ये अच्छा स्कोर नहीं माना जाएगा। इसलिए आप इस पेपर को इस तरीके से कीजिएगा, क्योंकि जो आपका एग्ज़ाम होता है उसके अंदर इजी, मॉडरेट और टफ तीनों प्रकार के सवाल आते हैं। इसलिए आप उन सवालों को ढूंढने की कोशिश कीजिए और आपकी स्ट्रेंथ क्या है, आपकी स्ट्रेंथ कौन से चैप्टर में है, उसको आप फाइंड आउट कीजिए और वही सवाल जब आपको मिलता है उसे जल्दी से जल्दी सॉल्व करने की कोशिश कीजिए। और ट्रिक भी आपको आनी चाहिए अगर सीजीएल के मेंस में आप पेपर देने जा रहे हैं तो। आशा करता हूँ आप पेपर को किस तरीके से, मॉक को किस तरीके से अटेम्प्ट करेंगे ये मैंने इस वीडियो में आपको बता दिया, और जैसा ही आप मॉक में करेंगे वैसा ही आप एग्ज़ाम में भी करेंगे। तो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।